हेलो गाईस कैसे हैं आप सब बहुत दिन हो गया हम लंबा वाला वीडियो नहीं बनाए है तो आज आगे आहूं लेके दो लेंसे का कमपरिजन वीडियो एक है सिगनी का 75 mm और एक है एपेक्सल का 100 mm का मेक्रो लेंस का कमपरिजन वीडियो देखते हैं कि दोनों में से कौन सा बेटर है किसका क्वालिटी बढ़िया है किससे कैसा आउटपूट आता है क्या difference है दोनों का में पहले बता देता हूं कि जो का है यह तो चलिए आज शुरू करते हैं दोनों में कौन सा बैटर यह दोनों लेंस का फुल रिव्यू वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और दोनों का बाइंग लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा तो जब आप स्काइविक का डबा खुलेंगे तो यह एक हार टाइप का एक कवर मिलेगा आपको उसके अंदर आपका आता है एक बेग तो यह बहुत बड़ा डिफरेंस है एक एकसेल और स्काइविक के बीच में क्योंकि एकसल का जो है एक छोटा सा पेपर राप कवर में आता है स्क्राच नहीं होता है या फिर डश्ट नहीं गिरता है अभी साइज में डिफरेंस में बता देता हूं कि जो स्काइविक का लेंस से थोड़ा सा छोटा है एकसल का जो लेंस से थोड़ा सा वेट ज्यादा है उसका स्काइविक का लेंस से दोनों मेटल से बने हुए है तो और एक डिफ्रेंस यह है कि जो स्कािविक का केप आता है तो वाला केप यह मेटल से बना हुआ। यह अधिक्ट से बनाा होता हु duration ट्रूब अधिमीन ऽो इसाइडे साथ कर सकते हैं अपना गैमरा इस साइड में है उससाफ से इसको एड्जस्ट कर सकते हैं लेकिन स्काइभ फिक में ऐसा नहीं हैै एक होगा है यहाँ उलर होगा होगा आपका बंप होता है जब च्छाँ करकर यह सका हूं तो है इसको आपक कहीं पर भी कोई भी फौन में लगा सकते हैं दुनिया का सारा phone supported है और इसको आप कहीं पर भी adjust कर सकते हैं आपका camera कहीं पर भी हो आप इसको आराम से ऐसे करके clip कर सकते हैं और यह आराम से clip हो जाएगा तो जैसे के आप यहां पर देख सकते हैं और इसको आप उपर नीचे कहीं पर भी adjust कर सकते हैं और या इसको left right करके कहीं पर भी adjust करके तो यह हो गया आपका Apexel का New Lens Holder, जिसको आप कोई भी फोन में, अगर कोई भी फोन में अगर आपका Universal Clip Support नहीं करता है, तो यह Universal Holder को लगा सकते हैं, Lens में, यहाँ पे Lens Bag दिया गया है, दोनों में, दोनों साइड में क्लेनिंग कलद दिया गया है, एक Extra Lens ओड दिया गया पे कर रहे हैं, ठीक है, अभी हम चलते हैं Lens के उपर और देखते हैं Lens में, यह दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है, किस में अच्छा आउट पुटाता है, क्या डिफरेंस है प्रपर्टिस में तो फस्ट टेस्ट है, बोके टेस्ट, क्योंकि यह लो मेगनिफिकेशन मेक्रो लेंस है दोनों, तो इसका बोके बहुत ब्यूटिफुल आता है, तो यह है अपेक्सल का 100 mm का, और यह है स्काइविक का 75 mm, तो जैसे कि आप देख सकते हैं, आपे दोनों का डिफरेंस थोड़ा सही है, एपक्सल का जो 100 mm है, उसमें बड़ा बड़ा बोके आता है, बोके मतलब जो बेग्गराउंड का जो गोल गोल टाइप का जो ब्यूटिफुल बोके दिखता है, और स्काइव अच्छा लगता है, मैं ऐसे टाइप का मैक्रोशोट्स लेता हूँ, जिसमें बहुत सार बोके हो बेग्गराउंड में, तो आप उस हिसाब से अपना लेंग्ग्राउंड कर सकते हैं, अगर आपको फ्लाट बेग्राउंड चाहिए तो वह भी हो सकता है, दोनों लेंग्रा लेकिन आपका जो बेग्राउंड है, बहुत ही दूर में रहना चाहिए सब्जेट, बहुत सार बोके टेस्टिंग तद कर लिये, अभी हम फोकस डिस्टेंस में भी बता देता हूँ, कि दोनों का फोकस डिस्टेंस सेम है, दोनों का मेगनिपिकेशन सेम है, दोनों का फोकस सेम है, तो अल्मोस दोनों लेंस सिमिलर है, कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों ही प्रपर्टी में सेम है, बस उनली जो बोके का इफेक्ट आता है, बस थोड़ा सा उसमें डिफरेंस है, जैसे कि आपने देखा ये दोनों लेंस के बीच में, आउटपूट में तो ऐसा कोई कोई problem नहीं है मतलब कोई difference नहीं है कोई chromatic Annoy नहीं है कोई blurry edge वाला भी problem नहीं है और इस दोनों लेंस का बस difference है कि price थोड़ा सा difference है 1000 रुपीज इसका ज्यादा है जिसमें ज्यादा थोड़ा सा accessory जाते हैं जैसे केक extra बेग आता है और एक hard cover आता है बस यही है extra लेकिन अगर लेंस में देखा जाए तो दोनों में कोई difference नहीं है बस 1000 रुपीज का difference है तो मुझे बताइए नीचे कमेंट करके आपको कौन सा वला लेंस का output अच्छा लगा या फिर आपको भी दोनों सेम लगा क्या है आपका कमेंट इसके बारे में मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं thank you for watching and I will see you in next video